नमस्का दोस्तों, ई-Invoice Portal पर पाँच करोर से ज़्यादा टान नोवल वाले SSC के लिए Sandbox पर टेस्टिंग एवलेबल हो गयी है, जिनका भी टान वर पाँच करोर से ज़्यादा है, वो ई-Invoice Portal पर टेस्टिंग कर सकते हैं, इसका मतलब जल्दी ही ऐसे बिजनिसमेन, ऐसे रजिस्टर, जिनका टानवर पांच करोड से जादा है, उनके उपर e-invoice applicable हो जाएगा, फ्रेंड्स ये दिहान रखिए जो पांच करोड के लिमिट होती है, ये आपका जुलाई 2017 से लेके 2022, मार्स 2022, किसी भी प्रिविस financial year में अगर इससे ज्यादा होगा, तो आपके लिए e-invoice applicable हो जाएगी, जैसे ही एक notification circular आएगा, बहुत कम समय में आपके उपर e-invoice applicable हो जाएगी, तो फ्रेंड्स अपने सिस्टम को, अपने आपको upgrade करना ना भूले, e-invoice totally जो है, technology का खेल है, आपको e-invoice portal पर जाकर e-invoice generate करना परता है, एक e-invoice का structure होता है, offline utility होती है, जिसमें जाके आपको one by one सारी detail बननी परती है, फिर एक JSON file generate होगी और उसको upload करना पड़ेगा, friends, taxpayer जिनका टान और पांच करोड से जाता है, उनकी लिए testing स्टार्ट कर दी गई है, sandbox पर, इसमें आप अपना, जो है, अपने entity का data test क कर सकते हैं, friends, अपने आपको जल्दी upgrade कीजिए, और e-invoice के provision को समझे, वीडियो अच्छा लगा हो, तो share, like and subscribe कना ना बुले, चैह बारत, तन्यवाद,